Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस video में बात करेंगे banking financial awareness 1 से 11 फरवरी तक के बीच का। फरवरी 2022 के 1 से 11 तक तारीख में जितने भी बैंकिंग, फाइनेंस और इकोनॉमी के न्यूज़ बने, ये उसका video है। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो आप video को एक बार एंड तक ज़रूर देखें। आपके अपकमिंग एग्जाम्स, जो भी एग्जाम्स होते हैं उन सब के लिए current affairs के वीडियोस इस चैनल पर कवर किए जाते हैं, तो आप video को ज़रूर देखें। तो let's start the video. Banking financial awareness 1 से 11 फरवरी तक के बीच का। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, as per RBI report sectoral deployment of bank credit, banks non food credit growth increase to how much percent. तो बैंक का जो नॉन फूड क्रेडिट है इसमें कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है? आरबीआई ने एक रिपोर्ट जारी किया, sectoral deployment of bank credit. इसका आंसर होगा 9.3%। देखिए, कैटेगराइज होता है जो क्रेडिट होता है बैंक का, दो अलग-अलग कैटेगराइज होता है, फूड क्रेडिट और नॉन फूड क्रेडिट्स। तो फूड क्रेडिट्स हो गया जो कि, अ, फूड से रिलेटेड चीज़ें हैं उसको कहते हैं, और नॉन फूड क्रेडिट हो गया जैसे अलग-अलग सेक्टर इकोनॉमी का जो होता है, एग्रीकल्चर हो गया, इंडस्ट्री हो गया, सर्विसेज हो गया, इन सबको कहा जाता है नॉन फूड क्रेडिट। तो अलग-अलग सेक्टर में जो क्रेडिट ग्रोथ हुआ है उसको आरबीआई ने रिपोर्ट में जारी किया, sectoral deployment of bank credit. तो उसमें जो नॉन फूड क्रेडिट है उसमें जो ग्रोथ की परसेंटेज बढ़ोतरी हुई है वो है 9.3%। ये आप देख सकते हैं ग्रॉस बैंक क्रेडिट 9.2% जो फर्स्ट कॉलम है इसमें आप देख सकते हैं ये 9.2% की बढ़ोतरी हुई है। फूड क्रेडिट इसमें घटा है ये minus four point two, non food credit nine point three percent की बढ़ोतरी हुई है। एग्रीकल्चर और एलाइड एक्टिविटीज़ 14.5%, इंडस्ट्री सेक्टर में 7.6% की बढ़ोतरी हुई है। एमएसएमई की बात करें तो माइक्रो स्मॉल में सब 20.5%, मीडियम एंटरप्राइजेस में 86.5 और लार्ज एंटरप्राइजेस में 1.3%, सर्विस सेक्टर में 10.8%। देखिए, अब कुछ डेटा तो आपको याद करना ही पड़ेगा जो इंपॉर्टेंट है न्यूज़ में, वो भी खास करके आरबीआई ने अगर रिपोर्ट जारी किया तो बैंकिंग एग्जाम के लिए, तो ये सारे वैल्यूज़ आपको याद करने पड़ेंगे। Which company tied up 8,000 crore facility with Union Bank of India to take over majority of syndicated facility? So syndicated facility के लिए यूनियन बैंक के साथ किस कंपनी ने 8,000 करोड़ का टाई अप किया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, वेदांता। तो Vedanta company has tied up for 8,000 crore facility with Union Bank of India to take over majority of syndicated facility. ठीक है, सिंडिकेटेड फैसिलिटी क्या होता है? एक तरह का लोन क्रेडिट फैसिलिटी होता है जो कि एक से ज़्यादा लेंडर जो होता है दूसरे बोरोवर को प्रोवाइड कराता है अपने अपने टर्म्स एंड कंडीशन पे। तो एक से ज़्यादा लेंडर उसमें होता है और बोरोवर्स को पैसे, अ, क्रेडिट loans देते हैं। तो उसको टेक ओवर करने के लिए, सिंडिकेट बनने के लिए वेदांता ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया से टाई अप किया है 8,000 करोड़ रुपए तक के लिए।
Banks to transfer how many NPA accounts worth over 50,000 crore to NARCL in fiscal year 2022? तो National Assets Reconstruction Company Limited जो कि बैड बैंक है, तो बैंक कितने एनपीए अकाउंट्स को, जो कि पचास हज़ार करोड़, करोड़ का जो वैल्यूएशन हो रहा है स्ट्रेस असेट्स में, तो उसको एनएआरसीएल में ट्रांसफ़र करेगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी फिफ्टीन, पंद्रह। तो कुल पंद्रह एनपीए अकाउंट है नॉन परफॉर्मिंग असेट्स अकाउंट से, जिसका वर्थ है फिफ्टी थाउजेंड करोड़, और इसको कहाँ ट्रांसफर करेगी बैंक सभी मिलकर एनएआरसीएल में, यानी कि जो बैड बैंक, बैड बैंक का जो गठन हुआ था last year, private sector, public sector और इंडियन बैंक एसोसिएशन मिलके ये सब बने बैड बैंक। तो जो भी स्ट्रेस असेट्स है उसको अब सुधारने के लिए, अपना जो खाता बुक है उसको सही करने के लिए बैड बैंक बनाया गया है। जो भी जितने एनपीए अकाउंट्स होंगे उसको वहाँ ट्रांसफ़र किया जाएगा। और ये जो कुल कितने अकाउंट्स हैं, ये है पंद्रह अकाउंट। तो कुल पंद्रह एनपीए अकाउंट्स को ये ट्रांसफ़र करेगी बैड बैंक में। और ये जो पंद्रह अकाउंट है ये लगभग साठ प्रतिशत है उन अड़तीस आइडेंटिफाइड स्ट्रेस असेट्स का, जो कि अभी अभी बैंक ने पता किया है। कुल अड़तीस स्ट्रेस असेट्स है, मतलब कि एनपीए अकाउंट्स है। तो उनमें से ये जो पंद्रह अकाउंट है ये सिक्सटी परसेंट कंप्राइज करता है उनका। और ये जो कुल स्ट्रेस अकाउंट है इसका वर्थ है एटी टू थाउजेंड करोड़, मतलब कि इतना एनपीए वैल्यू अभी गया है। जितने भी स्ट्रेस असेट्स है, एनपीए अकाउंट्स है, उसका जो वैल्यू है एटी टू थाउजेंड करोड़ है। उसमें से पंद्रह का भी डिसीजन हुआ कि उसको बैड बैंक में एनएआरसीएल में ट्रांसफ़र करेगी जितने भी बैंक है, public sector, private sector bank मिलकर। Which insurance launches insurance sector first artificial intelligence voice bot for automated motor claims? इसका सही जवाब होगा एडलविस जनरल इंश्योरेंस कंपनी। तो जनरल एडलविस ने ये लॉन्च किया है पहला इंश्योरेंस सेक्टर का पहला artificial intelligence voice bot for motor claims के लिए और ऑटोमेटिक रजिस्ट्रेशन मोटर के लिए और जो भी इंश्योरेंस होता है मोटर के लिए, उसके लिए ये पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वॉइस बॉट तैयार किया है एडलविस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने। Which bank and National Culture Fund and Indira Gandhi National Centre for Arts signed MOU for development Atmanirbhar Bharat Centre for Design at Red Forts? तो किस बैंक ने नेशनल कल्चर फंड और Indira Gandhi National Centre for Arts के साथ एमओयू साइन किया है, किस लिए? For development of Atmanirbhar Bharat Centre for Design at Red Fort. तो इसका सही जवाब होगा option B, SBI, State Bank of India. तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसमें कंट्रीब्यूट करेगा दस हज़ार ये सॉरी दस करोड़ ये ट्रांसफ़र करेगा as a C S R, corporate social responsibility के तहत एसबीआई इसमें कंट्रीब्यूट करेगा टेन करोड़। किस लिए? For Atmanirbhar Bharat Centre for Design, culture और अदर एक्टिविटीज़ को बढ़ावा देने के लिए ये एसबीआई इसमें कंट्रीब्यूट करेगा to the national, national culture fund and National Centre for Arts. Which general insurance tied up with Cars 24 to provide motor insurance for used cars? इसका आंसर होगा कोटक जनरल इंश्योरेंस। तो इसने कार्स 24 के साथ टाई अप किया है, मोटर इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगा जो कि यूज्ड कार्स है उनके लिए। As per RBI data, India's company external commercial borrowings ECB jumps to how much percent, जिसकी वैल्यूएशन है 23.28 billion dollar in first 9 month of fiscal year 2022, यानी कि अप्रैल 2021 से दिसंबर 2021 तक जो एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग है इसमें कितने प्रतिशत का इजाफा हुआ है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी 19%। तो 19% का इंक्रीमेंट हुआ है जिसका वैल्यूएशन है 23.28 बिलियन डॉलर। तो जो भी इंडियन कंपनीज है उसका जो एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स है उसमें बढ़ोतरी हुई है। और इसी भी क्या क्या होता है, जैसे कि, अ, बैंक loans हो गया, बायर्स क्रेडिट हो गया, सप्लायर्स क्रेडिट हो गया, सिक्योरिटाइज इंस्ट्रूमेंट हो गया, ये सब एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स में आता है जो भी कंपनीज करती है विदेशी बाजार से और बैंकों से। तो उसका ये जो वैल्यूएशन है ये है 23.28 billion dollar. Which bank awarded with DX 2021 award from CII Confederation of Indian Industry for digital transformation? तो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के लिए किस बैंक को CII से DX 2021 अवार्ड दिया गया? ये दिया गया कर्नाटका बैंक को। तो Karnataka bank awarded with DX 2021 award from CII Confederation of Indian Industry. और कर्नाटका बैंक के MD CEO कौन है? M S Mahabaleshwar. M S Mahabaleshwar और हेडक्वार्टर है मैंगलोर में। एम एस महाबलेश्वर और हेडक्वार्टर है मैंगलोर में, Karnataka. Which bank lended a record 4.6 billion dollar loans in 2021 to India? तो किस विदेशी संस्था बैंक ने सबसे ज़्यादा हाईएस्ट रिकॉर्ड मतलब लेंडिंग किया है भारत को, जिसका वैल्यूएशन है 4.6 बिलियन डॉलर पूरे 2021 में? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, एशियाई विकास बैंक, एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो Asian Development Bank has sovereign lending to India for 17 different types of loan. तो कुल अलग-अलग तरह तरह के जितने भी लोन होते हैं डेवलपमेंट के लिए अलग-अलग स्टेट्स को देता है, वो सरकार से टाइप करता है, लोन देता है। तो कुल 17 अलग-अलग टाइप्स के लोन दिया है जिसको सोवरेन लेंडिंग कहा जाता है बाई, uh, सम इंटरनेशनल organisation और बैंक। और इसमें जो कोरोना वायरस के लिए भी किया, कोविड के लिए सपोर्ट किया था 1.8 बिलियन डॉलर, वो भी इंक्लूडेड है। और अगर बात करें प्रोजेक्ट की तो कुल, अ, अभी तक भारत में जो एडीबी का एक रिपोर्ट आया था, मतलब कि ये रिपोर्ट आया था बैंक का कि एडीबी कुल अभी 69 प्रोजेक्ट्स पे काम कर रही है भारत में। तो जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उसका अगर टोटल नंबरिंग किया गया तो कुल 69 प्रोजेक्ट्स पे अभी काम कर रही है भारत में एडीबी। और इन सब का जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लेंडिंग हुआ 2021 में एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा, और वो था वैल्यूएशन में था 4.6 बिलियन डॉलर।
और बात करें एशियन डेवलपमेंट बैंक तो इसका हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में और इसके प्रेसिडेंट कौन है? मसत्सुगु असाकावा। और कुल 68 मेंबर कंट्रीज़ हैं। तो ये भी आप याद रख सकते हैं कि कुल प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहा है 69 और इसमें जो मेंबर कंट्रीज़ है वो है 68। As per CRISIL report, LIC is the strongest largest insurance brand globally and 10th most valuable brand. तो बात करें ऑल ओवर द वर्ल्ड तो एल आई सी जो है ये है third strongest and largest insurance brand globally and 10th most valuable brand as per CRISIL report. LIC Life Insurance Corporation. और जो नंबर वन पे है वो है पोस्ट इटालियन, इटली का पोस्टे इटालियन, ये इटली बेस्ड इंश्योरेंस कंपनी है। और Mapfre of Spain, Mapfre of Spain ये रैंक सेकंड पे है और थर्ड रैंक पे है L I C Life Insurance Corporation, जिसका भी, जिसका जो अभी ग्लोबल शेयर है, मार्केट शेयर है वो है 64.1%। ग्लोबल मार्केट शेयर है एल आई सी का 64.1% और टॉप पे है ये आपको पोस्ट इटालियन इटली का और मैपफ्री स्पेन का। और अगर बात करें ब्रांड ग्लोबली तो टेंथ मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड है L I C Life Insurance Corporation. Chairman इसके कौन है? एम आर कुमार। चेयरमैन है एम एम आर कुमार और एम डी हैं राजकुमार, सिद्धार्थ मोहंती, ई पी मिनी और बी सी पटनायक। चार हैं मैनेजिंग डायरेक्टर, जिनमें से सिद्धार्थ मोहंती हैं, ई पी मिनी है, बी सी पटनायक और राजकुमार, ये चार हैं इसके managing director. Tata Group picked three banks to finance Air India's old debt, which is not among them. तो तीन बैंकों को टाटा ग्रुप ने सेलेक्ट पिक किया है, जो कर्ज था, जो उसका पुराना कर्ज था उसको क्लियर करने के लिए, तो उनमें से कौन सा नहीं है? तो इसका आंसर होगा option A, ICICI bank. So these three are bank, SBI, State Bank of India, Bank of Baroda and HDFC. तो इन तीनों बैंक को टाटा ग्रुप ने पिक किया है to clear the old debt of Air India. तो सबसे ज़्यादा एस बी आई ये क्लियर करेगा दस हज़ार, दस हज़ार crore, ten thousand crore from S B I, Bank of Baroda से फाइव थाउजेंड करोड़ और एच डी एफ सी से कितना किया गया है इसका अभी डिस्क्लोजर नहीं किया गया है। तो इन तीनों बैंक को पिक किया है टाटा ग्रुप ने to clear the Air India's old debt. Which bank signed a pact with Stellapps Digital Network to promote digitization in dairy sector? तो डेयरी सेक्टर में डिजिटाइजेशन को बढ़ावा देने के लिए स्टेलैप्स से किस बैंक ने पार्टनरशिप किया है? ये किया गया है option B, DBS bank, Development Bank of Singapore, जो कि इंडिया में बेस्ड है डीबीएस बैंक, उसने टाइप किया, साइन किया है पैक्ट स्टेलैप्स के साथ to promote digitization in dairy sector.
To promote natural farming under its existing watershed and wadi programs, NABARD launches which program? NABARD ने किस प्रोग्राम को लॉन्च किया है नेचुरल फार्मिंग को बढ़ावा देने के लिए? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, जीवा प्रोग्राम। तो Jeeva programme to promote natural farming in 11 states, तो नाबार्ड ने लॉन्च किया है जीवा प्रोग्राम। नाबार्ड का हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके चेयरमैन कौन है? G R Chintala. G R Chintala is the chairman of NABARD. Recently, which bank partnered with NSE Academy, National Stock Exchange Academy, to offer financial literacy course, जो कि है मासिव ओपन ऑनलाइन कोर्स है, एम ओ ओ पी है, M sorry M double O C है। तो एन एस ई एकेडमी के साथ किस बैंक ने पार्टनरशिप किया है to offer financial literacy course? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन है S B I, State Bank of India. तो S B I has partner with N S E to offer financial literacy course. जो पांच तरह का कोर्स है वो है बैंकिंग फंडामेंटल्स, दूसरा है एम एस एम ई लेंडिंग, तीसरा है electronic payment system in India, चौथा है पी एस एल नॉर्म्स यानी प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग्स, और पांचवा है N R I business and compliance. तो पांच तरह के कोर्स है, उतना आपको नाम नहीं याद रखना है, बट फिर भी आप देख सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट है कि कितने तरह का कोर्स एन एस ई एकेडमी के साथ मिलकर एस बी आई ने लॉन्च किया है, तो वो है पांच तरह के कोर्स है और इसका आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब कुछ वन लाइनर्स देख लेते हैं। पहला है Tata Powers partner with which bank for solar projects? S B I, State Bank of India. Second है Simple a buy now pay later platform, जो कि बी एन पी एल प्लेटफॉर्म है, किसके साथ पार्टनरशिप किया है to support M S M E for setting up online stores and to selling products digitally. तो इसने टाइप किया है दुकान। तो दुकान एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि एम एस एम ई को सपोर्ट करता है और जो भी ऑनलाइन स्टोर है उसको सेटअप करता है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स को डिजिटली सेल करता है। उसके साथ इस सिंपल ने टाइप किया है for a buy now pay later platform. तीसरा है the newly appointed chairman of I B B I insolvency and bankruptcy board of India, वो है Ravi Mittal. SIDBI signed M O U with dash to collaborate in cyber security and allied sectors. CDAC के साथ, सीडैक के साथ एमओयू साइन किया है। Centre for development and advance computing उसके साथ टाइप किया है, जो कि सुपर कंप्यूटर भी भारत का डिस्कवर किया था परम, सीडैक ने। पांचवा है which has launched cyber Sachet insurance policy to counter digital risk, तो ये किया गया है एच डी एफ सी अर्गो के द्वारा। तो ये था एक से ग्यारह फरवरी तक के बीच का banking financial awareness. I hope video आपको अच्छा लगा होगा। So thank you very much for watching the video. Thank you.